Hey guys, welcome to SN Seasoning. Hope you're all doing great. और आज मैं आ चुकी हूँ आपके साथ फिर से एक नई रेसिपी शेयर करने। आज हम बनाने वाले हैं कच्चे केले की कटलेट। हाँ जी, बिल्कुल सही सुना, रॉ बनाना की कटलेट बनाएंगे। ये बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची होता है, बेस्ट स्टार्टर है आपके लिए। और अगर आप स्नैक के तौर पर खाना चाहते हो तो भी खा सकते हो। बहुत ही पसंद आएगा आपको भी और आपके बच्चों को भी, आपके घर में सबको भी बहुत पसंद आएगा। तो विदाउट एनी फर्दर ड्यू चलो बनाते हैं हमारी तगड़ी वाली रॉ बनाना, that is कच्चे केले की टिक्की। तो कच्चे केले की टिक्की बनाने के लिए यहाँ पे मैंने दो कच्चे केले ले लिए। इसको मैं थोड़े बड़े पीसेस में काट के यहाँ पे एक पानी में डाल ले रही हूँ। आप जितना कच्चे केले की टिक्की बनाना चाहते हो उसके हिसाब से आप ले सकते हो। तो यहाँ पे मैंने कट करके डाल लिया है और इसमें मैं डाल लूँगी थोड़ा सा नमक स्वाद अनुसार और इसे हम बॉईल करेंगे दस मिनट तक। तो आप देख सकते हो दस मिनट के बाद ये ऑलमोस्ट बन चुका है। दस से पंद्रह मिनट में ये अच्छे से बॉईल हो जाता है। तो ये अच्छे से बॉईल हो चुका है हमारा जो कच्चा केला है। अब हम इसको पील ऑफ कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने ठंडे पानी में रख दिया है हमारे कच्चे केले को। अभी हम इसके छिलका निकाल देंगे और इसे साइड में रख देंगे। ये बहुत ही इजीली पील हो जाता है, कोई हड़बड़ी नहीं करनी है, आराम से निकल जाता है। आप देख सकते हो जैसे यहाँ पे आराम से निकल रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। तो इसे हम बस ठंडे पानी में ऐड कर लेना है, ताकि बहुत गर्म होता है ना कच्चा केला, तो इसीलिए ठंडे पानी में मैंने रख लिया है। तो इसको आराम से हम, हम सारे जो हमारे बनाना है उसको पील कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारे सारे बनाना पील हो चुके हैं। इसे मैं स्मैश कर रही हूँ फोक के मदद से, आप हाथ भी इस्तेमाल कर सकते हो। और ये बात ध्यान में रखिएगा, ये जब थोड़ा गरम गरम हो तभी आप पूरा स्मैश कर लीजिए, वरना क्या होता है बाद में ये थोड़ा गाटे गाटे हो जाता है और इस अच्छे से स्मूथली स्मैश नहीं होता है। तो यहाँ पे इसमें मैं डाल रही हूँ एक बड़ा प्याज, ऑनियन और थोड़ा सा ग्रीन चिल्ली मैंने थोड़ा कट करके डाला है और जिंजर गार्लिक पेस्ट मैंने वन टीस्पून ऐड कर लिया है। यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ दो बड़े चम्मच कॉर्नफ्लोर और ये इसी के साथ हम ऐड कर लेंगे दो बड़े चम्मच राइस फ्लोर। ये दोनों, ये जो टिक्की जो है इसको बहुत ही क्रिस्पी और क्रंची बनाता है। तो यहाँ पे इसी के साथ हम ऐड कर लेंगे थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक, थोड़ा सा हल्दी एंड then मैं ऐड कर रही हूँ half teaspoon red chilli powder, one teaspoon जीरा पाउडर हाफ़ टी स्पून गरम मसाला, हाफ़ टी स्पून पेपर पाउडर। और यहाँ पे मैं ब्रेड क्रम्स ऐड कर रही हूँ दो बड़े चम्मच, ये ऑप्शनल है, आपकी मर्ज़ी है। और लास्टली मैं यहाँ पे थोड़ा ऐड कर रही हूँ थोड़े से कोरिएंडर, जो कि धनिया पत्ता, और इसको हम अच्छे से मिला लेंगे। पहले ही पानी ऐड नहीं करना है, पहले हम इसको अच्छे से मिला लेंगे सारे मसालों को हमारे कच्चे केले के मिक्सचर के साथ, ताकि हमारा जो टिक्की है वो बहुत ही स्वादिष्ट बने। क्योंकि इसमें ऑलरेडी मॉइस्चर होता है तो इसकी वजह से पहले ही पानी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पे मुझे लगता है कि थोड़ा सा पानी की ज़रूरत है, तो मैंने थोड़ा सा पानी ऐड करके मैं इसे थिकली एक डो के हिसाब से मैं इसे कन्वर्ट कर लूँगी। आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा जो टिक्की का डो है वो बन के रेडी है। तो अब हम इसको छोटे-छोटे पेले में ले लेंगे और इसको टिक्की की शेपिंग दे देंगे। तो आप यहाँ पे देख सकते हो मैंने छोटे-छोटे रोल बनाए हैं, उसको मैं छोटे-छोटे टिक्कीज़ बना रही हूँ। टिक्की आपके हिसाब से आप बना सकते हो, आप बड़ा बनाना चाहते हो तो बड़ा भी बना सकते हो। यहाँ पे हम अभी टिक्की को फ्राई कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे ले लिया है तवा, आप कोई भी पैन भी ले सकते हो, और इसमें मैं थोड़ा सा तेल डाल रही हूँ और इसे अच्छे से तेल को स्प्रेड कर लिया है। और ये जो टिक्की हमने बना के रखे हैं वो सारे टिक्की यहाँ पे डाल दिया है तवे पे, और इसे हम दोनों तरफ से दो से तीन तीन मिनट फ्राई करेंगे। आप देख सकते हो कितना अच्छा गोल्डन क्रिस्पी कलर आ चुका है हमारे टिक्की पे। ये बहुत ही अच्छा फ्लेवरफुल होता है, अंदर से बहुत ही मॉइस्ट एंड सॉफ्ट और बाहर से पूरा एकदम क्रिस्पी और कड़क होता है, जो कि चाय के साथ या फिर गरम-गरम कॉफ़ी के साथ मज़ेदार लगता है। बिल्कुल आप अपने घर में ट्राई करना। हमारी जो टिक्की है बन के बिल्कुल रेडी है, लाजवाब लग रहा है। तो आप भी अपने घर में ये वाली जो रेसिपी है ना बिल्कुल ट्राई करना और मुझे कमेंट सेक्शन में बताना बिल्कुल ना भूलना कि कैसे बना था। होप आप लोगों को मेरी ये वाली वीडियो बहुत पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलना। और अगर आप मेरे चैनल में नए हो या फिर मेरे वीडियो पहली बार देख रहे हो या फिर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब ही नहीं किया तो यार क्या वेट कर रहे हो, प्लीज़ जाओ और उसे सब्सक्राइब कर दो और जो पास वाली बेल आइकन है उसे भी दबा देना। एंड अंटिल नेक्स्ट वीडियो, शब्बा खैर, take care, bye bye, see you.